सु हिलो फ्रेंट्स एक और नए वीडियू में आपका स्वागत है कि आप भी स्टेट बैंक के कस्टमर हैं और नेट बैंकिन का इस्तिमाल करते हैं और यह जानना चाते हैं कि आपके बैंक खाता में अधार लिंक है या नहीं तो यह वीडियू आपके लिए है इस वीडियो में आपको बहुत ही आसाने से घर बैठे हैं आप या पता कर सकते हैं कि आपके बैंक खाता में अधार लिंक है या नहीं तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप सीधे इस पेज पेज चले आएंगे अब आपको यहाँ पे उपर में आपको प्रस्नल बैंकिंग दिखेगा इसमें आपको यहाँ बगल में लोग इन का ओप्शन दिखेगा और अब आप यहाँ पे अपना यूजर नेम और पास्वर्ट देखकर यहाँ पे नीचे में आएंगे तो आपको Capture Option में दो आप्शन मिलेंगे Image Capture और Audio Capture Image Capture से बढ़ना चाते हैं तो नीचे में यह जो Capture है इसको Same to Same आपको उपर में फिल करना है और Audio Capture से बढ़ना चाते हैं तो Simple हैं आप इस Audio Capture पे क्लिक करें और यहाँ पे आप play करेंगे तो आपको आवाज सुनाई देंगी और जो आवाज सुनाई देगा आपको यहाँ पे उसको fill करना है और आपको यहाँ पे login पे click कर देना है अब आपके mobile number पे जो bank से link होगा उस पे OTP send किया गया होगा आपको simple ने उस OTP को यहाँ पे fill करना है और submit पे click कर देना है और अब आपके सामने जो है net banking का first interface कुछ इस तरह से दिखेगा अब आपको करना क्या है उपर में three line का आपको option दिखेगा simple ही आपको इस three line वाले option पे click करना है और इसमें आपको first option ही my accounts and profile आपको दिखेगा आपको इसी पे फिर से click करना है और click करेंगे तो अब आपके सामने बहुत सारी options देखने को मिलेंगे आपको इन सभी options में से यहाँ पे profile का option दिखेगा उपर से तिसरा number है तो आपको simple है इस profile वाले option पे click करना है और जैसे आप इस पे click करेंगे तो अब आपके सामने फिर से date option देखेगे आपको सबसे उपर में ही my profile का option दिखेगा आपको simple है इस पे click करना है और जैसे आप इस पे click करेंगे तो आपका profile password मांगा जाएगा net banking बनाते समय आपने जो profile password बनाए है आपको यहाँ पे उसको fill करना है fill करने के बाद आपको submit पे click कर देना है और जैसे आप submit पे click करेंगे तो आप अपने profile को यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके bank में क्या क्या आपका record है आपका यहाँ पे तो आपको नीचे की और स्क्रोल करना है इसमें आप देखेंगे तो आपको उपर में आपका नाम दिख जाएगा यहाँ पे आपको address दिखेगा आपका सहर दिखेगा state jeep यानि कि आपका pin code किस country से हैं यहाँ पे ऐसे तो इंडिया से हैं तो आपको यहाँ पे दिखेगा आपका date of birth जो होता है यहाँ पे दिख जाएगा और इसी में आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि आपका अधार नमर लिंक है या नहीं यहाँ पे आपको अधार नमर में दिखेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका अधार नमर दिखेगा तो आप समझ जाएं कि आपका अधार नमर लिंक है तो इस तरह से आप यहाँ से बहुत यहाँ सानी से चेक कर सकते हैं